मोदी की अकाट्यता, मोदी जी की जो अजेय है मोदी जी आज तक, ऐसा इनविंसिबल जो माने जा रहे हैं, उसके आगे लड़ने के लिए लोगों में जुनून और चेतना पैदा करने से पहले प्रधानमंत्री खड़गे होंगे या नीतीश बाबू होंगे या ममता दीदी होगी, इस पे बहस हो रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये ये कौन सी ये ये this is this is absolutely lunatic. इस देश के इतिहास में सत्तर सालों में पहले प्रधानमंत्री ऐसे हैं जिन्होंने साढ़े नौ साल प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया।
हम्म।
तो आप ऐसे खत लिख के या उनसे बात करके या चुनाव आयोग को आप खत लिख के क्या अपेक्षा करते हो कि आपको बायलैटरल कम्युनिकेशन होगा? तानाशाही पूरी तरह से हावी है देश पर।
हम्म।
उसके बाद भी आप तीन ही चीज करोगे कि आप सोशल मीडिया पे लिखोगे, काली फीत लगाकर राजघाट जाके खड़े रहोगे और संसद के परिसर में आंदोलन करेंगे, धरना वरना करेंगे, कोई डब्बा लाएगा वो खाएंगे आप।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या इसको आंदोलन कहते हैं? ये जनता का आंदोलन है, ये जुनून है? देखिए, ऐसे विपक्ष है कि जो मोदी जी से मित्रता रखते हैं तो उनको विपक्ष कहा नहीं जा सकता।
हम्म।
क्या अपोजिशन पार्टीज भी Adani से मिली हुई है?
हम्म।
पवार साहब तो मिले हुए हैं, ये तो पक्का है, क्योंकि उन्होंने 25 करोड़ का भी वो ले लिया। तो 25 करोड़ पवार साहब के लिए क्या चीज है? पवार साहब अगर बोलते महाराष्ट्र की जनता को एक एक रुपया दो तो 25 करोड़ दे देते उनको।
बिल्कुल।
और ये 100% है कि ये लोग पॉपुलर नहीं है बीजेपी, लेकिन इनकी तानाशाही खत्म करने के लिए विपक्ष को जिस तरह से लड़ना चाहिए, वो लड़ने का जुनून, वो पैशन, वो क्रांतिकारकता मैं Rahul Gandhi को छोड़ के किसी में नहीं देख रहा हूं।
हम्म। हम्म।
पे विपक्ष दबाव बनाने में नाकामयाब, रास्ते पे उतर के Supreme Court को घेराव करो, आप आप इलेक्शन कमीशन को घेराव करो, आप उनको बाहर नहीं निकलने दो।
हाँ।
ये, ये ड्राइवर कर सकते हैं यार।
हम्म। हम्म।
ड्राइवर की ड्राइवरों की बुद्धि इतनी तेज है इस देश के, इस देश के आ, किसानों की बुद्धि इतनी तेज है जितनी विपक्ष मत, विपक्ष की मती मारी गई है।
हम्म।
जज लोया और जैसे चीफ जस्टिस गोगोई, ये दो मॉडल बन गए इतिहास में।
हम्म। हम्म।
ये दो मॉडल के बीच में Supreme Court फंस गई और 99% लोगों ने गोगोई मॉडल को अपना लिया।
गोगोई मॉडल।
लेकिन हमें उसी पक्ष में होना चाहिए जो पक्ष सच और सही है।
हम्म।
पांडवों को वनवास हुआ तो जो पांडवों के साथ थे वो राइट साइड में, तो वो वही होना चाहिए।
Of the history. हम्म।
और आप अगर सत्ता है इसलिए दुर्योधन के साथ गए तो बाद में महाभारत जब लिखी जाएगी तो आपका नाम उसी तरह से लिखा जाएगा जिस तरह से दुर्योधन, दुशासन और उनके साथियों का लिखा जाएगा।
हम्म। हम्म।
नमस्कार, आप सभी का मेरे इस YouTube चैनल में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। साल 2024 का ये पहला इंटरव्यू है। दरअसल जब हमने इस YouTube की शुरुआत भी की थी इस चैनल की, जिस शख्स के साथ पहला इंटरव्यू किया था उन्हीं के साथ एक बार फिर से लौटे हैं। आप सभी लगातार पूछते रहते हैं कि Raju Parulekar जी के साथ आप फिर से कब चर्चा करेंगे, तो लीजिए चर्चा लेकर हम हाजिर हैं। दरअसल दोस्तों अगर बात करें 2024 की तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण साल रहने वाला है और साथ ही साथ बहुत ही इतिहास के मुता अगर आप पाइने, पैमाने पर देखें तो इसलिए ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है क्योंकि इस साल में बहुत कुछ तय किया जाएगा। अभी 22 जनवरी को वैसे भी राम मंदिर को लेकर एक बहुत बड़ा इवेंट देखने मिलने वाला है। उसके बाद इस देश में कुछ महीनों में लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं और इसके साथ ही इस चुनावों के बाद ये तय किया जाएगा कि इस देश की आने वाली जो पीढ़ियां हैं वो किस तरह से रहने वाली हैं। ये देश जिस चीज़ के लिए जाना जाता था, चाहे वो आप आ, समझ लें कि लोकतंत्र के लिए या यहाँ पर जो हिंदू मुस्लिम या गंगा जमुनी तहजीब थी उसके लिए, क्या उसी के बदौलत हम आगे बढ़ेंगे या चीज़ें बदलेंगी, ये सारी चीज़ें 2024 के चुनाव में तय किया जाएगा। हालांकि इसमें यह भी देखना ज़रूरी है कि यहाँ इस सब के बीच में विपक्ष कहाँ है, क्या विपक्ष वाकई 2024 के लिए तैयार है या फिर जिस तरह से प्रधानमंत्री NarendraModi पूरी कॉन्फिडेंस के साथ बार-बार बोलते रहते हैं कि वो वापस आ रहे हैं तीसरे टर्म के लिए, उनके कॉन्फिडेंस में कुछ बात है। आज चर्चा इसी पर करेंगे। Raju Parulekar जी हमारे साथ जुड़े हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर से हमारे साथ आने की।
अरे thank you, happy new year.
लोगों की आपके भी हैप्पी न्यू ईयर। और बहुत महत्वपूर्ण है ये साल, लोग बार बार आपको बोलते भी रहते हैं कि आपसे कब बात करेंगे। तो शुरुआत आज हम बात विपक्ष पर करने वाले हैं और सवाल यही है, सबसे पहले आपसे पूछना चाहेंगे कि हम अलग-अलग तरीके की प्रदर्शन लगातार इस देश में देखते रहे हैं, लेकिन वो जो भी हम प्रदर्शन देख रहे हैं, क्या विपक्ष उन प्रदर्शनों को लीड कर रही है? क्या विपक्ष की ओर से कई सारी चीज़ें की जा रही हैं? 2024 चुनाव में क्या विपक्ष वाकई ताकतवर है? उम्मीद हम किससे करें? क्या विपक्ष से कोई उम्मीद कर सकते हैं?
विपक्ष का मतलब देखिए, ऐसे विपक्ष है कि जो आ, मोदी जी से मित्रता रखते हैं तो उनको विपक्ष कहा नहीं जा सकता।
हम्म।
अब बचे जो लोग दिखा रहे कि वो मित्रता नहीं रखते, यानी उनके विरोध में काम कर रहे हैं, INDIA गठबंधन जैसे कि एक मोटा मोटी बन गया है, तो उसमें विपक्ष कहाँ, किसको और कब माने, इस पर भी एक चर्चा हो सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहला तो उसमें सबसे बड़ा बड़ी पार्टी तो नेशनल पार्टी तो CONGRESS है। तो मुझे लगता है हम लोग CONGRESS हो या टीएमसी हो या फिर तमिलनाडु की अपनी डीएमके हो, ये ऐसे अलग अलग आरजेडी है बिहार की पार्टी, आप अपने अपने क्षेत्र में बलवान है।
हम्म।
CONGRESS पूरे पैन INDIA फैली हुई है, यानी कहने के लिए कागज पे तो फैली हुई है। प्रॉब्लम यह है कि लोगों में जुनून पैदा करने में वो नाकामयाब है। पहली बात, CONGRESS नहीं, CONGRESS सहित सारे विपक्ष।
विपक्ष। हम्म।
आ, चीफ इलेक्शन कमिश्नर इनको छः महीना अपॉइंटमेंट नहीं देते और ये खत लिख रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मैं देख रहा हूँ, अब ऐसा ये उचित नहीं है, मेरे अच्छे रिश्ते सबसे हैं, लेकिन जयराम रमेश जी हैं या CONGRESS के जो प्रवक्ता हैं, यानी यानी मुख्य वो एक नेता है और वो बहुत इंटेलिजेंट नेता है, वो अपने ट्विटर पे वो लेटर डालते हैं इंग्लिश वाला और फिर वो हिंदी में ट्रांसलेट भी करके डालते हैं और वो हर चीज़ को, हर समस्या को ट्विटर पे डालते हैं या सोशल मीडिया पे डालते हैं।
हम्म।
आ, फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके पवन जी और अन्य जैसे सुप्रिया श्रीनेत ये लोग बात करते हैं। देखिए, ये सरकार ऐसी सरकार है जिस सरकार पहला प्रधानमंत्री है इस देश के इतिहास में सत्तर सालों में पहले प्रधानमंत्री ऐसे हैं कि जिन्होंने साढ़े नौ साल प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया।
हम्म।
तो आप ऐसे खत लिख के या उनसे बात करके या चुनाव आयोग को आप खत लिख के क्या अपेक्षा करते हो कि आपको बायलैटरल कम्युनिकेशन होगा?
हम्म।
तो आपको ये पता चल गया है, अब इलेक्शन दूसरे इलेक्शन यानी एक, एक दो इलेक्शन हार चुके हैं विपक्ष, है ना। अब तानाशाही पूरी तरह से हावी है देश पर।
हम्म।
उसके बाद भी आप तीन ही चीज करोगे कि आप सोशल मीडिया पे लिखोगे, काली फीत लगाकर राजघाट जाके खड़े रहोगे और संसद के परिसर में आंदोलन करेंगे, धरना वरना करेंगे, कोई डब्बा लाएगा वो खाएंगे आप।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या इसको आंदोलन कहते हैं? ये जनता का आंदोलन है, ये जुनून है?
हम्म।
और आपको मोदी जैसे एक बड़े तानाशाह जो है और आरएसएस बीजेपी जैसी फैसिस्ट पार्टीज है, उनको परास्त करने के लिए एक बहुत बड़ी मूवमेंट खड़ी करने की ज़रूरत है और वक्त भी बचा नहीं है।
हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि हम, मैं आप हमेशा जब बात करते हैं तो दोष देते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस है, Supreme Court, इलेक्शन कमीशन, फिर प्रशासन, मीडिया, गोदी मीडिया बन गया है, तो ये सारे फेल हो चुके हैं, डिसफंक्शनल हो चुके हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसमें विपक्ष को भी गिनना चाहिए।
हम्म।
विपक्ष पूरी तरह से, अरे मेरी एक समझ में नहीं आता सोहित भाई, ये बात आप सोचिए, मोदी की अकाट्यता, मोदी जी की जो अजेय है मोदी जी आज तक, ऐसा इनविंसिबल जो माने जा रहे हैं, उसके आगे लड़ने के लिए लोगों में जुनून और चेतना पैदा करने से पहले प्रधानमंत्री खड़गे होंगे या नीतीश बाबू होंगे या ममता दीदी होगी, इस पे बहस हो रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये ये कौन सी, ये ये this is this is absolutely lunatic, समझ गए?
हम्म। हम्म।
आपकी जमीनी हकीकत से पूरा संबंध ही टूट गया है।
हम्म।
और मैं मानता हूं कि इस देश की जनता में इतनी ताकत है कि वो लड़ सकती है।
हम्म।
देखिए, मैं उदाहरण देता हूं, कोविड आया, वरना सीए एनआरसी के लिए जो आंदोलन किया गया था वो इतना एक जबरदस्त आंदोलन है दुनिया के इतिहास में, उसके ऊपर किताब भी आ गई है और आगे लिखनी भी चाहिए किताब। दूसरा, किसान का आंदोलन जो था वो कामयाब भी हो गया। किसान रास्ते पर उतरे, 700 किसान शहादत हुई 700 किसानों की, लेकिन उन्होंने जीत हासिल की, तीन कानून वापस लेने पड़े।
हम्म।
अरे परसों ड्राइवर रास्ते पे उतरे तो एक दिन में कानून वापस ले लिए गए। ये विपक्ष को सफलता आज तक नहीं मिली ऐसी कोई।
हम्म।
तो बात यह है कि इतना कमजोर, इतना बुजदिल और इतना सोच विचार न करने वाला, आइडियोलॉजी लेस, यानी आइडियोलॉजी नहीं जिनकी नहीं है, और कोई ग्रैंड स्ट्रेटजी होती है, स्ट्रेटजी होती है, फिर टैक्टिक्स होते हैं, ये सब कुछ नहीं है। ऐसा एक विपक्ष हमें मिला है, उसी वजह से ये सब डिसफंक्शनल है। क्या हिम्मत है इलेक्शन कमीशन की जब पावरफुल विपक्ष के सामने, और विपक्ष के डेढ़ सौ सांसद को निलंबित, आप, आप उल्टा चित्र करके देखिए, आप अगर बीजेपी के डेढ़ सौ सांसद यूपीए के टाइम में निलंब बाहर निकाल लेते तो क्या हंगामा करते?
सस्पेंड कर हम्म। बिल्कुल, भारत बंद कर देता।
जो इशू था नहीं कोलगेट का, उसके ऊपर उन्होंने हंगामा कर दिया।
हम्म।
यह Adani ने पूरा सत्तर प्रतिशत देश पूरा खरीद ही लिया है। अब Adani लॉर्ड Adani के जगह गया, लॉर्ड Adani है वो और हिज हाइनेस है वो, और उस बाकी सारी संस्थाएं उनकी मोस्ट ओबीडियंट सर्वेंट है, जो चार संस्थाएं हम बात कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये लेवल पे जाने के बाद भी विपक्ष ये कह रहा है, एक लेटर लिख रहा है एक, एक इलेक्शन कमीशन को, एक Supreme Court को, और यहाँ पर बतिया रहा है सोशल मीडिया पे, वो तो हम भी कर रहे हैं, तो उनको अलग से विपक्ष होने की कोई ज़रूरत नहीं। तो आप समझिए कि इनसे कुछ होगा तो इससे तो मैं ड्राइवर और किसानों को मानता हूँ, इनको तो विपक्ष को तो सोलह, दो हज़ार सोलह में नोटबंदी के टाइम में जुनून पैदा कर देना चाहिए था लोगों में और सत्ता से खींच लेना चाहिए था नीचे इनको, बीजेपी को, वो कर ना सके। बस बात करते प्रेस यानी गोदी मीडिया से बात करते हैं, यूट्यूबर से बात करते हैं और कहते कि ये भविष्यवाणियां करते हैं, नॉस्ट्राडेमस भविष्यवाणी बराबर आती है, एकदम सही बोलते हैं, क्योंकि है सही है, वो बोलते हैं वो सही है। अरे लेकिन इसमें बदलाव लाना आपका भी कोई कर्तव्य है कि नहीं?
हम्म, हम्म।
या, या, या खाली करो अपनी जगह, जनता भर देगी उसको।
हम्म। अ, हम इस पर हमने पहले भी सर चर्चा की है। अ, जब भी हम बात करते हैं तो हमने ये बात की है कि मोदी सरकार केवल बीजेपी पार्टी अकेली नहीं है। हमने उस पर एक पूरे वीडियो भी की हुई है जिसमें बताया कि इलेक्शन कमीशन से लेकर अलग-अलग अदालतों से लेकर अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस उनके साथ हैं। तो लेकिन विपक्ष की जब हम बात करते हैं तो इन सब से विपक्ष लड़ रही है या नहीं? आपको क्या लगता है वो ऑब्जेक्टिव जो है, क्योंकि आपकी ये बात तो सहमत हूँ मैं भी कि आधी चीज़ें केवल ट्विटर पर है और पूरी देश की जनता तो ट्विटर पर है नहीं जहाँ पर ये लोग लिख रहे हैं, तो इनके ऑब्जेक्टिव ही क्लियर नहीं है इन्हें क्या करना है, आपस में ही लड़ रहे हैं, कौन कितनी सीटें लाएगा, कौन प्रधानमंत्री बनेगा, इसके आगे बढ़ना नहीं, या आपस में अभी भी तालमेल नहीं होना, या महुआ मोइत्रा के एग्जाम्पल ले लें, उनके लिए भी जितनी चीज़ें की जानी चाहिए थी विपक्ष को एक साथ आकर या फिर बाकी लोगों के लिए, वो कोई भी चीज़ नज़र नहीं आ रही है। लेकिन इसकी वजह आप क्या मानते हैं? ये डरते हैं, ये मिले हुए हैं? और दर्शकों को ये भी बता दें, ये बोलेंगे कि अरे अब तक तो आप बता रहे थे कि कैसे मोदी सरकार पावर का गलत इस्तेमाल करती है, वो तो कर ही रही है और उसके लिए हमने उस पर चर्चा की है। आज की ये चर्चा इस पर है कि अगर ये सारी चीज़ें हो रही हैं और आपको पता है कि ये सारी चीज़ें हो रही हैं, आप उससे लड़ने के लिए क्या कर रहे हैं? और अब तक जितना भी हमने देखा है तो उस तरीके से कुछ नज़र नहीं आता इनके पास प्लानिंग, तो इनके ऑब्जेक्टिव में सर आप मानते हैं कि कमी है?
मैं सर मुझे ऑब्जेक्टिव्स दिखाई नहीं दे रहे हैं इनके, इनमें क्लैरिटी नहीं है।
हम्म। हम्म।
आ, सबसे बड़ी पार्टी CONGRESS है। अब मैं CONGRESS पे बात करूँ तो ये बुरा होगा इस वक्त पे, क्योंकि जब वो पावर में नहीं है और जब वो बहुत वीक है उस वक्त मैं ये बात कर रहा हूँ, लेकिन मजबूरी है मेरी भी, मुझे बात करना ज़रूरी है।
हम्म।
CONGRESS में कोई तालमेल नहीं है, कोई स्ट्रेटजी नहीं है।
हम्म।
और मुझे नहीं मालूम कि CONGRESS, अगर आप हो, मैं हूँ, और मैं जब प्रोग्राम्स करता हूँ, मैं गांव में कहीं जाता हूँ, मैं भाषण करता हूँ, तो हज़ारों युवा वर्ग के और बुज़ुर्ग भी आते हैं और कहते हैं हम चिंतित हैं देश के भविष्य के लिए। ऐसा नहीं है कि मोदी जी का पूरी देश मोदी जी का कायल हो गया है और पूरा देश मोदी जी के पीछे है, उनका ऐसा कुछ नहीं है, वो अल्पमत में ही है।
हम्म। हम्म।
प्रॉब्लम ये है कि जो बहुमत में हैं वो लोग समझ नहीं पा रहे कि क्या करें, क्योंकि CONGRESS हो या कोई भी पार्टी हो, विपक्ष हो, उनसे कोई क्लियर मैसेज ही नहीं है, उनमें आपस में ही कम्युनिकेशन नहीं है।
हम्म।
अब यहाँ पर Rahul Gandhi जी का स्पीच थी यहाँ पर नागपुर में, विदर्भ में, उससे पहले उनके बड़े नेता सुनील केदार को पकड़ा गया, CONGRESS ने कुछ नहीं किया।
विदर्भ, नागपुर, हाँ बिल्कुल।
उस पे अपना एक कॉमरेड अंदर गया हुआ है तो उस पे बात तो करनी चाहिए। आज तक वहाँ यहाँ के नेता, मुझे CONGRESS के राज्य के नेता ऐसी कोई बात करते हुए नहीं दिखाई दिए कि अपने एक बड़े नेता के लिए कोई बात करते हैं।
हम्म।
तो यही बात केंद्र में भी है, यही बात महुआ मोइत्रा के लिए भी लागू होती है। टीएमसी ने ऐसा कि कौन सा तीर मारा कि महुआ मोइत्रा की नैतिक ताकत या ऐसे लड़ने वालों की नैतिक ताकत को बढ़ावा मिले, ऐसा कुछ नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
तो मुझे संदेह होता है, आ, मुझे ऐसा लगता है कि इस खेल में हम तो नहीं हैं, मुझे ऐसा लगता है कि क्या अपोजिशन पार्टीज भी Adani से मिली हुई है, पवार साहब तो मिले हुए हैं, ये तो पक्का है, क्योंकि उन्होंने 25 करोड़ का भी वो ले लिया।
हम्म। हम्म।
कि 25 करोड़ पवार साहब के लिए क्या चीज़ है? <laughs> पवार साहब अगर बोलते महाराष्ट्र की जनता को एक एक रुपया दो तो 25 करोड़ दे देते उनको, लेकिन उन्होंने Adani से लेना पसंद किया, उसको धन्यवाद भी किया।
बिल्कुल। हम्म।
और काम क्या था कि एक स्कूल में वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का लैबोरेटरी बैठानी थी, वो वो तो दे राज्य की जनता देती, इतना पवार से प्यार करती है। खैर उनको Adani के प्यार की ज़्यादा कदर थी तो उन्होंने किया, लेकिन वो पवार ओपनली कर रहे हैं। मुझे बाकी सब लोगों का ऐसा दिख रहा है कि राहुल जी जो बात कर रहे हैं, राहुल जी में जो जुनून है, राहुल जी में जो पैशन है, उसको डायरेक्शन ना मिले, इस दिशा में सारे लोग काम कर रहे हैं CONGRESS पार्टी में ना मिले, क्योंकि राहुल जी की कामयाबी का मतलब है Adani का और मोदी जी के शासन का समाप्ति।
ना मिले।
इसका मतलब यह है कि क्रोनी का जो ये युग है, इसमें जो मुझे लगता है कि सबके अपने इंटरेस्ट फंसे हुए हैं और वो फंसे हुए इंटरेस्ट है, उससे राहुल अलिप्त है।
हम्म।
तो लोग नहीं चाहते CONGRESS में भी कि पूरी तरह से राहुल प्रबल हो, और वो वहां से राहुल जी की यहाँ से भी कोई ऐसी राहुल जी या हो या फिर प्रियंका जी हो, फिर खड़गे जी हो, ऐसी काउंटर स्ट्रेटेजी हो नहीं हो रही है पार्टी के अंदर भी कि ये ये जो राइट विंगर कांग्रेसी है उनको पूरी तरह से आड़े हाथ लिया जाए और डायरेक्ट आखिरी आदमी तक कम्युनिकेशन हो, हो सके।
हम्म। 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 हम्म।
ये कोई ऐसी पहल नहीं हो रही है। इसकी वजह से एक पूरा युवा कार्यकर्ता मैं देख रहा हूं, CONGRESS का हो या ऑपोजिशन पार्टी का हो, पूरी तरह से भ्रमित है।
हम्म।
यहाँ पर देखिए महाराष्ट्र में Uddhav Thackeray जी है, Uddhav Thackeray जी के प्रति सहानुभूति है, लेकिन जितना कम्युनिकेटिव उनको लोगों के साथ होना चाहिए, आपको कितने इंटरव्यू दिए उद्धव जी ने?
हम्म। किसी को भी नहीं देते हैं वो, वो Uddhav Thackeray हो या फिर ऑपोजिशन के नेता हो, उनसे कम्युनिकेट करना अभी भी उतना मुश्किल तो है, लोगों के लिए भी उतनी ही मुश्किल होगी, पहुंच पाना ही सर मुश्किल है।
आपको बताता हूं, CONGRESS के महाराष्ट्र के जो अध्यक्ष हैं, जिनकी राहुल तारीफ करते हैं, नाना पटोले जी, मैंने उनका यहीं पे इंटरव्यू किया है खुद, लेकिन वो तो अतुल लोंढे जी हैं उनके स्पोक्स पर्सन, वो चाहते हैं और वो वो बहुत प्रोएक्टिव है, जुनून है उनमें, इसलिए।
हाँ। हम्म, नाना पटोले, हाँ। हम्म।
वरना मेरे पास नाना पटोले जी का नंबर नहीं है।
हम्म।
ये पहला CONGRESS का अध्यक्ष है जिसका नंबर किस आपके पास है?
उठाते नहीं हो फोन।
उठाते नहीं है या नंबर नहीं है?
हाँ, हाँ।
कार्यकर्ता मुझसे पूछते हैं कि उनका नंबर कहाँ है।
सही बात है, सही बात है।
तो ये इस तरह से अगर लोगों के साथ आपका रिलेशन है और चार पाँच महीने आप हो सकता है कि राम मंदिर के उद्घाटन के बाद तीन महीने में ही मोदी जी इलेक्शन डिक्लेयर कर दे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन तो बीजेपी का एक, एक इलेक्शन सेल है, जैसे जुडिशरी एक लीगल सेल है, है ना।
हम्म। चुनाव ले लें, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो वो बोल दे तो जब अब जब जो जो आपको अपॉइंटमेंट नहीं छह साल, मैं मैं क्या कहता हूँ कि ड्राइवर घेराव कर सकते हैं, आप विपक्ष है घेराव नहीं कर सकते इलेक्शन कमीशन का।
हम्म।
आपको गांधी जी ने जो सीख दी है वो वो, वो गांधी जी ने ये सिर्फ गांधी जी ने किताबें नहीं लिखी, सिर्फ गांधी जी फील्ड पे उतरते थे।
हम्म।
ग्राउंड पे उतरते थे। हर हर बात के लिए लाठियां खाई है लोगों ने, हर बात के लिए लोग फांसी गए हैं, हर बात के लिए लोग अंदर गए हैं, तब जाके आज़ादी मिली है हमें।
हम्म। हम्म।
और मोदी जी और उनकी पार्टी और आरएसएस की जो तानाशाही है वो अपने लोगों की तानाशाही है, इसलिए उनको बख्शने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि तानाशाही तानाशाही होती है।
हम्म।
वो ब्रिटिश थे, ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ये Adani वेस्ट इंडिया कंपनी है। हमें कुछ फर्क नहीं, हम गुलाम हो रहे हैं।
हाँ।
हमको प्रॉब्लम क्या है विपक्ष से मुझसे सबसे बड़ा प्रॉब्लम खेल में वो है, हम नहीं है।
हम्म।
हम उनको ज़्यादा से ज़्यादा बता सकते हैं, हम उनको बताते हैं, वो कुछ भी नहीं करते हैं। उनमें इनर्शिया है बहुत बड़ा और अहंकार भी है, और उनके आपस में वो कौन कन्वेनर, यानी मेरे मुझे कई बार वो लगता है कि एक खंडर जो है उसकी मालकियत के लिए इनकी लड़ाई चल रही है।
हम्म।
तो नीतीश कुमार होंगे या खड़गे होंगे या, या आपस में होंगे, मैं कम्युनिस्टों के साथ जाऊंगी नहीं, ममता दीदी बोलती है। अरे यार, देश को बचाना है, जनता आपके प्रति आस लगा के बैठी है, तो जनता को विश्वास ही नहीं हो रहा है कि आप कुछ कर पाएंगे अब, क्योंकि जनता के साथ आपका कम्युनिकेशन जीरो है ना, जनता से आपका कोई ऐसा संदेश नहीं, आइडियोलॉजी नहीं।
हम्म। हम्म।
देखिए, मैं एक बताता हूँ बात आपको कि जयप्रकाश नारायण का आंदोलन हुआ था, जनता पार्टी, मैं तो स्कूल में भी नहीं था शायद, स्कूल में फर्स्ट स्टैंडर्ड या सेकंड स्टैंडर्ड में हुआ हूँ, मुझे याद नहीं है, फर्स्ट में, फर्स्ट में था। तो हम लोग गांव में रहते थे, मैं इतना छोटा था, आज भी मुझे याद है कि वो जुनून कैसे था लोगों में।
हम्म।
और वो मैं, मैं ग्राम पंचायत के स्कूल में जाता था, वहाँ भी लड़के झगड़ते थे CONGRESS के खिलाफ, और एक दो कांग्रेसी हुआ करते थे तो वो बोलते थे कि नहीं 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 इंदिरा जी आएगी वगैरह।
हम्म।
तो जुनून यहाँ तक अंदर तक परकोलेट हो गया था आखिरी आदमी तक।
ग्रास रूट तक। हाँ, हाँ।
आज देखेंगे तो कुछ भी नहीं है आज सारा। अब देखिए, मैं ये नहीं मानता कि पूरा देश राम मंदिर बनने के पक्ष में है, लेकिन ये इवेंट ऐसा करेंगे और विपक्ष कुछ नहीं, बैठे बैठे कम्युनिक, हाँ चिट्ठी आएगी, या वेणुगोपाल जी की आएगी या जयराम जी की आएगी या किसी ममता जी की, वो चिट्ठी एक भेज देंगे।
चिट्ठी लिखेंगे। हाँ। हाँ।
क्या रिकॉर्ड के लिए कर रहे हैं क्या, ये रिकॉर्ड रख रहे हैं यानी ताकि जाके आगे इतिहास में जाके सौ साल बाद में कोई लेखक अपना ले, किताब लिखे तो इसके उसको अच्छे तरह से सबूत मिले।
हाँ।
अरे जनता के लिए कुछ कर रहे हैं तो रास्ते पे आना पड़ेगा आपको।
हम्म।
आप सात सौ किसान जब मरे तब जाके उनको न्याय मिला, तो आपको यह समझना चाहिए ये लड़ाई रास्ते पे लड़ाई है, रास्ते को सुनसान कर दिया, रास्तों को आपने सुनसान कर दिया, काहे का विपक्ष है ये?
हम्म।
अब महुआ मोइत्रा को जिस तरह से निकाल दिया या Rahul Gandhi जी को, उसके दूसरे दिन पूरे दिल्ली में हड़ताल होना चाहिए था। देखिए आपने, मैंने देखा है, तब तक तो मैं स्कूल में नहीं था, अ,
हम्म।
आने में स्कूल में ही था मैं, उसी से मेरे मेरी मैं, मैं हम हम कोंकण से हैं, तो हमारे यहाँ समाजवादी और प्रजा समाजवादी पार्टी का वो रहा करता था। तो हमारे यहाँ के मधु दंडवते थे, तो वो जेल में थे ना, वो इमरजेंसी के टाइम, तो पापा वगैरह बोलते थे ऐसा है ये है वो है, तो हम सुनते थे, हमको ज़्यादा कुछ पता नहीं।
हम्म।
लेकिन जॉर्ज फर्नांडिस ने पूरा रेल बंद कर दी पूरे देश की, और हा हल्ला हो गया।
हम्म।
जयप्रकाश नारायण ने लोगों को, पुलिस और सेना को कहा कि आप सरकार से सरकार मत करिए, और उससे पूरी तरह से यानी हलचल मच गई पूरे देश विदेश में, एक हलचल मच गई, विदेश में उसका इंटरनेशनल कम्युनिटी पे प्रभाव हुआ।
हम्म। हम्म।
अब यहाँ पर यह सरकार को इजराइल सरकार, सिर्फ इजराइल नहीं, देश नहीं, इजराइल सरकार चूंकि मोदी जी की मित्र है, उनको मदद कर रही है यहाँ के लोकतंत्र को दमन करने में, इस पे इसके ऊपर आवाज नहीं उठा रहे हैं।
खत्म कर। हम्म।
ये सारी चीजें अंडर द कारपेट रखने का क्या मतलब है? क्या हम ही बोलते रहे, पत्रकार ही जेल में जाते रहे और हमारे ऊपर ही पेगासस लगे, विपक्ष कर क्या रहा है? ये सबसे अहम बात है मेरे लिए। और मुझे ही नहीं लगता कि ये यात्रा पहली बार सक्सेसफुल हुई, दूसरी बार भी होगी होगी सक्सेसफुल, लेकिन ये कोई एकमात्र उपाय नहीं है। आप हर, यानी मुझे आज बुखार हो गया तो बुखार हो गया, मैंने एक पैरासीटामोल ले लिया तो मुझे मेरा बुखार उतर गया, तो कल मेरे पेट में दर्द होने लगा तो भी मैं पैरासीटामोल लूँ तो नहीं काम करेगा ना।
हम्म।
तो ये देश की समस्या, उसकी उसकी डिग्री, उसकी विविधता बहुत अलग अलग टाइप की है।
हम्म।
तो सी ए एन आर सी में कोई पार्टी खड़ी नहीं रही थी। किसान आंदोलन में मुझे सिर्फ Rahul Gandhi सपोर्ट करते थे, लेकिन वो बेचारे क्या करेंगे, वो 2019 की स्थिति में ही अभी भी फंसे हुए हैं।
हम्म।
उनकी जो प्रियंका जी ने कहा था वो सही है, मेरा भाई अकेले लड़ा, तो वो आज भी अकेले ही लड़ रहे हैं।
हम्म, अभी भी। हम्म। तो सब जब मैंने सवाल पूछा ये ऑब्जेक्टिव वाला, वो इसीलिए पूछा कि इनके ऑब्जेक्टिव लोग क्यों भरोसा कर रहे हैं। आप एक तरफ Adani का विरोध करते हैं, अभी आपने बताया कैसे Sharad Pawar Adani से 25 करोड़ लेते हैं।
महुआ मैत्रा इतना बोली, ममता दीदी नहीं बोली,
हम्म। नहीं बोली। फिर उसके बाद आप बोलते हैं कि हम वो 14 गोदी मीडिया के एंकर के पास नहीं जाएंगे, आपके दो बड़े-बड़े मुख्यमंत्री चले जाते हैं। तो या तो ये Rahul Gandhi को मानते नहीं हैं या उनकी बातों को मानना नहीं चाहते हैं।
नहीं, बिल्कुल नहीं मानते। मैं आपको बताता हूं कि गहलोत ने इंटरव्यू दिया आ, ये फेक 14 में से एक को, और नाविका कुमार के साथ तो कमलनाथ की फोटो आई।
हम्म। हम्म।
कमलनाथ बागेश्वर बाबा के पास गए तो आएगा तो कमल ही, तो इन्होंने पूरा लेट गए।
हम्म।
कमल का मतलब उनको कहना था बीजेपी आएगा।
बीजेपी, हाँ। <laughs>
तो खैर वो, क्योंकि देखिए इसमें ईवीएम मशीन, वीवी, वीवीपैट और इंटरनेशनल टेक्निकल टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा हाथ है।
हम्म।
मैं ये नहीं मानता कि तीनों राज्यों में CONGRESS हारी है या पहले भी आरजेडी हारी है, मैंने इसके ऊपर बहुत बात की है और अब बहुत लोग महमूद प्राचा से लेके बहुत लोग बात कर रहे हैं और ये हंड्रेड परसेंट है कि ये लोग पॉपुलर नहीं है बीजेपी, लेकिन इनकी तानाशाही खत्म करने के लिए विपक्ष को जिस तरह से लड़ना चाहिए, वो लड़ने का जुनून, वो पैशन, वो क्रांतिकारकता मैं Rahul Gandhi को छोड़ के किसी में नहीं देख रहा हूं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और Rahul Gandhi को भी एक डायरेक्शन होना चाहिए। वो डायरेक्शन के लिए जैसे कि इंदिरा जी, मैं एक मानता हूं कि नेहरू गांधी परिवार में नेहरू एक बहुत बड़ी विरासत लेके आए थे। नेहरू एक अलग ही आदमी थे, तो वो अलग ही है, उन्होंने जो किया है उसके आगे तो मैं हम नतमस्तक है।
हम्म।
लेकिन मैं एक मानता हूं कि उनके पूरे फैमिली में ना राजनेता एक ही थे, इंदिरा,
हम्म।
क्योंकि वो जानती थी कि कहाँ किसकी नस दबानी चाहिए। तो उनके पास जो एडवाइजर थे, हक्सर, धर, कौल, ये इतने आ, आ, इतने बुद्धिशाली थे, उनकी प्रतिभा और उनकी राजनीतिक समझ, सोच इतनी आगे की थी। तो राहुल जी को जो डायरेक्शन देने वाले लोग हैं, वो जो बताते हैं, यानी ऑब्वियसली किसी भी नेता को, यानी मैं आप भी नेता हो तो हमें एक कोटरी लगेगी, एक लोग लगेंगे जो डायरेक्शन देंगे मेरी लाइफ को।
हम्म। हम्म।
तो मैं अपनी सोच से ही सारी चीजें नहीं कर सकता ना, एक, एक बड़ा नेता ऐसा नहीं कर सकता। तो वो क्या बता रहे हैं ये लोगों से सीधा जुड़ने को। ये अब आज की तारीख में लोगों को क्या चाहिए, Rahul Gandhi का इंजेक्शन सीधा उनके अंदर तक चाहिए, वो लोग चाहते हैं।
हम्म।
ये यात्रा में हमको दिखा, तो बाद में दूसरी यात्रा निकालना उसके ऊपर अभी अच्छा है यात्रा निकाल रहे हैं, लेकिन वो दूसरी यात्रा उसका उपाय नहीं है।
हम्म।
उपाय वो इंजेक्शन है, वो क्या है वो उनको तय करना चाहिए।
हम्म।
तो ये डायरेक्शनलेस जो लोग हैं वो उनके इर्द गिर्द हैं, वो बता रहे हैं या बता नहीं रहे हैं, या सुन रहे हैं या सुन नहीं रहे, पता नहीं।
हम्म।
लेकिन ये बात मोदी जी, आरएसएस, पेगासस, बीजेपी और नेतन्याहू की दोस्ती, इस सब को, इन सब चीज़ों को एक मजबूत करके आ, हमें वेस्ट इंडिया कंपनी यानी lord his highness lord Adani क्या गुलाम बनाने की तरफ ले जा रही है।
इलेक्शन कमीशन,
2024 के बाद मुझे नहीं लगता है सोहित तुम मेरा इंटरव्यू ले पाओगे और मैं तुम्हें इंटरव्यू दे पाऊंगा।
इसलिए हम ये सब अभी करके रह रहे हैं कि कम से कम रिकॉर्ड में रहे कि हमने सारे पहलुओं को टच किया था।
हाँ, ये रिकॉर्ड वो जैसे देखिए, इसमें एक है कि Supreme Court की, आ, Supreme Court एक खंडहर बन गया लोकतंत्र का।
Supreme Court ने दो लाइनें न्यूयॉर्क टाइम्स में लिखी गई थी, वो एक चाइनीज, चाइना में बिजनेस करने वाला अमेरिकन बिजनेसमैन फंड करता है इसको,
हम्म। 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 हम्म।
न्यूज़ क्लिक को।
हम्म।
उसके ऊपर प्रबीर पुरकायस्थ और, और एक उनके ऑफिसर्स को अंदर कर दिया, जबकि हिंडनबर्ग की पूरी रिपोर्ट आई और ओसीसीआरपी का रिपोर्ट आया इतना बड़ा, उसके ऊपर कोर्ट ने स्टैंड लिया नहीं ये इंडिपेंडेंट रिपोर्ट को हम, और क्या वो वो ऐसे ही रिपोर्ट नहीं देते हैं।
एचआर को, हाँ। हम्म। हम्म।
कोई भी कुशल व्यक्ति उसमें कुशलता, जैसे कि चार्टर्ड अकाउंटेंट एसोसिएशन ने कुछ रिपोर्ट लिखा तो वो रिपोर्ट को कंसिडर करना चाहिए और इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, यही तो आपका धर्म है लोकतंत्र का।
हम्म। सही बात, हाँ।
तो ये नहीं हो रहा है और इस पे विपक्ष, इस पे विपक्ष दबाव बनाने में नाकामयाब, रास्ते पे उतर के Supreme Court को घेराव करो आप, आप इलेक्शन कमीशन को घेराव करो, आप उनको बाहर नहीं निकलने दो।
लेकिन यहाँ पे ये सवाल जो है, हाँ। बिल्कुल।
ये, ये ड्राइवर कर सकते हैं यार, ड्राइवर की, ड्राइवरों की बुद्धि इतनी तेज है इस देश के, इस देश के आ, किसानों की बुद्धि इतनी तेज है जितनी विपक्ष मत, विपक्ष के मती मारी गई है।
हम्म, हम्म। हम्म। लेकिन सर ये बात तो सही है कि एक अखबार के दो लाइन पर आप प्रबीर पुरकायस्थ को जेल में डाल देते हैं, जबकि एक पूरे रिपोर्ट के बाद भी आप कुछ नहीं करते। लेकिन इसको लेकर, लेकिन इसे लेकर भी विपक्ष भी कुछ नहीं कर रहा ना, विपक्ष भी तो कुछ नहीं बोल रहा ना, उसे माहौल बनाने आता है।
दो दो रिपोर्ट के बाद, दस दस रिपोर्ट के बाद।
एक तरफ आप बार-बार हर चीज़ के लिए गोदी मीडिया को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते कि वो नहीं दिखा रहे। जब आपको पता है कि वो नहीं दिखा रहे हैं, आपको दूसरे तरीके ढूंढने चाहिए।
जब गांधी जी थे, गोदी मीडिया था, वो पक्ष में नहीं था, विपक्ष में नहीं था, कुछ नहीं था ही नहीं, है ना।
हाँ, बिल्कुल नहीं था, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सोशल मीडिया भी नहीं था, कुछ नहीं था, फिर भी बात पहुंची।
सोशल मीडिया भी नहीं था, लोगों तक पहुंचे ना संदेश।
हाँ, हाँ।
प्रॉब्लम यह है कि आपके अंदर की आग कितनी बड़ी है ना, हाँ, यहां नहीं तो वहां कहीं तो आग लगनी चाहिए, तब जाके ये बदलेगा।
हम्म।
तो इनमें आग ही नहीं है, ये अपना कोई किसी का भांजे को बचाने में लगी हुई है, कोई नेता, कोई नेता अपने भाई को बचाने में लगी हुई है, कोई नेता लगा है कि अपना ये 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 इंक्वायरी नहीं निकले।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ लोग सोच रहे हैं कि अगर मैं मुख्यमंत्री और जेल में अगर चुनाव करना है तो मुख्यमंत्री करूं। Supreme Court पूरी बट गई है दो हिस्सों में। अब देखिए बात मैं बताता हूं, जज लोया और जैसे चीफ जस्टिस गोगोई, ये दो मॉडल बन गए इतिहास में।
हम्म। हम्म।
ये दो मॉडल के बीच में Supreme Court फंस गई और 99% लोगों ने गोगोई मॉडल को अपना लिया।
गोगोई
कल भी हमें दिखाई दिया कि गोगोई मॉडल को अपनाया गया है।
हाँ।
अब इसमें एक बात है, मैं मैं लोया के प्रति मुझे ये दर्द होता है, ये कसक हमेशा मेरे दिल में रहेगी कि जज लोया को अपने अंतिम समय ये लगा होगा कि मेरे वरिष्ठ जो जजेस है, जस्टिस है, वो मुझे न्याय देंगे हाँ, मेरे मृत्यु के बाद, क्योंकि मैं एक, एक भारत की एक महान विरासत के लिए और न्याय के लिए अपना बलिदान दे रहा हूँ, ऐसा लगा होगा ना उनको।
हम्म।
Supreme Court के चीफ जस्टिस जो आज के भी हैं, उन्हीं की पीठ ने ये खारिज कर दी कि लोया का नेचुरल डेथ हुई, जबकि निरंजन टकले की किताब भी आप पढ़ो तो आपको पूरी बात समझ में आती है।
हम्म।
अब मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से जज लोया का जज लोया की मृत्यु हुई, उसकी वजह क्या थी?
हम्म।
वजह इतनी सिंपल थी, एक सीबीआई कोर्ट का जज इतना ही चाहता है कि जो कन्विक्ट है, क्रिमिनल, सस्पेक्टेड क्रिमिनल, वो कोर्ट में हाजिरी दे, बराबर, ये उसका कर्तव्य है ये करना।
हम्म।
बस उसके लिए उसको लोया पैटर्न से गुजरना पड़ा।
हम्म।
और उसके ऊपर उस उसने अगर उन्होंने सोचा होगा कि ये न्याय प्रणाली है, मेरे बॉसेस हैं, वो मुझे एक दिन न्याय देंगे, भले मैं इस दुनिया में रहूं ना रहूं, ये ये भारत माता तेरी शान के लिए मेरी पूरी जुडिशरी कुछ काम करेगी।
हम्म।
तो इन्होंने ऐसा काम किया कि सौ साल बाद इनके बाद सौ साल बाद इनके नाम से जो किताबें लिखी जाएगी वो काले रंग की होगी।
हम्म। लेकिन Supreme Court की क्योंकि हम बात कर रहे हैं, देखिए Supreme Court में सब कुछ ठीक नहीं है ये तो इस बात से भी पता चल गया था जब पांच जज खुद आके कह रहे थे कि उनके ऊपर दबाव है, लेकिन उसके बावजूद चीज़ें वैसे नॉर्मल दिखाई जाती हैं, उसके बाद चीज़ें एक बार फिर से नॉर्मल हो जाती हैं। उसके ऊपर एक बहुत अच्छा आर्टिकल भी छपा था कि जो जज हैं उनके ऑब्जर्वेशन कुछ और होते हैं और उनके नतीजे या रिजल्ट कुछ और ही आ जाते हैं।
नहीं, रिजल्ट वही आते हैं जो सत्ता पक्ष चाहता है।
हम्म।
और अब मैं एक गिन के दिखा सकता हूँ, इसके ऊपर किताब लिखी जा सकती है और लिखी जाएगी, यानी मैं खुद लिख सकता हूँ और लिखूंगा।
हम्म।
वो फोटोग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें सारे जजेस ने अपने एक दूसरे के हाथ पकड़ के रखे हैं। देखिए उसमें गोगोई जी है, चंद्रचूड़ जी हैं, उसमें शायद दीपक मिश्रा है और, और एक जज है, उसमें चार जज है।
हम्म।
ये हाथ पकड़ने का मतलब ये है कि हम लिख नहीं सकते, एक दूसरे के हाथ पकड़े हुए हैं। और गोगोई तो ये सारी चीज़ का पिनेकल है, वो तो ये हिमालय है, ये गोगोई मॉडल ही है, ये गोगोई मॉडल से ही इतिहास में जाना जाएगा।
हम्म।
भले और दस लोग जेल में जाए, दस लोगों को यूएपीए लगे और कुछ भी हो जाए, लोग आ, आप और हमारे खिलाफ भी कुछ बात करें, लेकिन इतिहास में ये छुपेगा नहीं कि गोगोई मॉडल था एक और एक लोया मॉडल था।
हम्म। हम्म।
और भारत जब ज़रूरत पड़ी, ये हम लोग करते हैं ना राष्ट्र सर्वोपरि, भारत माता की जय, ये झूठे लोग कहते हैं। असल में भारत सर्वोपरि अगर है, राष्ट्र सर्वोपरि है, तो आप Adani के हाथ हसदेव नहीं बेच देते।
हम्म।
हसदेव के हाथी के ले, हाथी वहाँ के जो लेकर आप ग्रीन पीस की रिपोर्ट पढ़िए, वहाँ के जंगल बायोडाइवर्सिटी आप खत्म कर रहे हो, इसका मतलब आप नहीं समझ रहे हो।
हम्म।
आने वाले पीढ़ियों के फेफड़े आप निकाल रहे हो, और उसमें बीजेपी के अलग फेफड़े और CONGRESS वालों के अलग फेफड़े नहीं होंगे, एक ही है।
हम्म।
तो राष्ट्र सर्वोपरि नहीं है, ये सारे लोग जो हैं अपनी अय्याशी के लिए काम कर रहे हैं।
हम्म। और इसमें वापस हम विपक्ष पे आते हैं कि विपक्ष भी तो इसको कुछ कर ही नहीं पा रहे।
तो विपक्ष की बात कर रहा हूं मैं, मैं नहीं, मैं सत्ता पक्ष के बारे में बोलना बंद कर दिया मैंने, क्योंकि उनका तो कंफर्म है कि उनको करना ही है।
हाँ। हम्म। हम्म।
ये विनाश पर्यावरण से लेके इंसान की आज़ादी का सबका विनाश करना है उनको।
हम्म। हम्म।
हम विपक्ष की बात कर रहे हैं, उनको भी तो करना है।
हम्म। हम्म। लेकिन वो कुछ भी तो नहीं कर पा रहे, तो फिर 2024 के चुनाव में क्या होगा? अभी इस पर मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। लोग आपको भी कहते होंगे, हमें भी कहते हैं कि आपसे बहुत उम्मीद है, आप बोल रहे हैं, कोई बोलता नहीं, विपक्ष भी तो कुछ नहीं बोल रहा, तो करें तो करें क्या? और 2024 के चुनाव में भी तो इसका परिणाम देखने मिलेगा।
अरे देखिए, मैं आपको बोलता हूँ, मैंने CONGRESS के नेता की उदाहरण दिया, सुनील केदार जी को। अरे उनको भी कोर्ट भी कैसे बैठा, आप इसमें भी शक के लिए कितनी जगह, रात नौ बजे, आगे तीन दिन छुट्टी है, ऐसा पकड़ के पूरा, यानी प्रोसेस इज अ टॉर्चर, इस तरह से किया गया।
हम्म। हम्म।
खैर जो हुआ उसके बाद आप है, मैं हूं, अन्य जर्नलिस्ट है, यूट्यूबर्स है। जब राहुल जी की यात्रा निकली थी तब एक मैंने देखा था कि यूट्यूबर्स के लिए उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस दिल्ली में रखी थी।
हम्म।
तो जयराम रमेश जी थे और राहुल जी थे और, और भी अन्य नेता थे, वरिष्ठगण थे उनके। तो उन्होंने एक आश्वासन दिया था, उन्होंने यूट्यूबर्स ने मांग की थी कि हमें वकील की फीस नहीं हो, वो नहीं, हम पे नहीं कर सकते इतने पैसे, हमारे ऊपर बिना वजह केसेस डाले जाते हैं, हमें, हमें उसमें फंसाया जाता है।
हम्म। हम्म।
तो CONGRESS एक बड़ी पार्टी, हम CONGRESS से अपेक्षा करते हैं कि ऐसा एक सेल बनाए कि हमें मदद करे। तब राहुल जी ने उनको कहा था हम ज़रूर इस पर विचार करेंगे।
हम्म।
तो बाद में आज तक विचार हुआ नहीं है उसके ऊपर, एक बात।
हम्म।
और दूसरी बात, बाद में बहुत यूट्यूबर अंदर भी गए और जो पैरेलल प्रेस जो है अभी समांतर, जैसे सिनेमा हुआ करता था वैसे पैरेलल प्रेस है, उसके बहुत लोग अंदर गए, लेकिन उसके ऊपर कुछ एक्शन ही नहीं हुई।
हम्म। हम्म।
और दूसरी बात मैं आपको बताऊं, आप कितना भी महंगा वकील लगाओ, आ, Supreme Court में निर्णय आएगा, न्याय नहीं।
हम्म।
ये बात कल के बाद मैंने तो पक्का कर ली। कल Adani के मामले में जो आया, यानी एक, एक, एक मेरे, एक मेरे दर्शक है, उन्होंने एक नो, एक कमेंट लिखी है, वो मुझे बहुत अच्छी लगी। उन्होंने कहा खुद, खुद भगवान, मैं, मैं, मैं आस्तिक हूँ और मैं भगवान को बहुत मानता हूँ, लेकिन खुद भगवान आकर भी कहे कि Adani निर्दोष है तो मैं विश्वास नहीं रखूंगा।
हम्म। हम्म। ये सारी चीज़ें कहने पे आपको ये भी तो नहीं लगता कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा दें, कुछ भी तो कर सकते हैं अभी, ये इतना बोलना इस देश में।
सर, लेकिन कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की क्या जरूरत है? उनको अगर लगा तो मैंने इस इंटरव्यू में लेफ्ट हैंड को ऊपर किया था, दायां दायां हाथ नहीं बायां हाथ ऊपर किया था, तो लेफ्टिस्ट हूँ तो करके वो अंदर कर सकते हैं।
हम्म।
अर्बन नक्सल है ये आदमी।
उमर, उमर खालिद अभी तक अंदर हैं और कोई उस पर ये नहीं।
हाँ, उमर खलीद की उसको मालूम नहीं उसका दोष क्या है, और कोर्ट भी उसका दोष ढूंढ नहीं पाती तो डेट दे देती है या फिर नॉट बिफोर मी कर देते हैं।
हम्म।
तो आपको क्या लगता है कि कोर्ट इतना संवेदनशील तब बन सकता है और इतना नैतिक कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किसी पे करे जब वो एक्चुअल होली हो, एक्चुअल होलिका हो, यानी सही में सही ढंग में लोगों को न्याय मिल रहा है और 77% लोग अंडर ट्रायल अंदर सड़ रहे हैं जेलों में, और वकील की फीस एक दिन खड़ा रहने की 10 लाख से लेके 50 लाख तक है।
हम्म। हम्म।
ऐसे हालत में आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट को डर के बात करना बंद करें, उन्हें होलिकाओ बनाएं, ये सिर्फ विपक्ष को ही अफोर्डेबल है, आम आदमी को नहीं।
हम्म। हम्म।
हमारी निजी ज़िंदगी में दखलंदाजी, हम क्या मांस खाते हैं या नहीं खाते हैं, यहाँ तक आ गई है। हम बिंदी लगाएं या नहीं लगाएं, हम धोती पहने या नहीं पहने, हम अब्दुल पंक्चर वाला को टाइट टाइट करने के पक्ष में है या नहीं, पक्ष उस पक्ष में नहीं है, इस बात तक, यानी हमारे घर तक आए, हमारी बेटियां मुसलमान से शादी करे, क्रिश्चियन से शादी करे, हिंदू से शादी करे या किस अपनी जाति से शादी करे, इस बात तक आ चुका है ये सारा। तो क्या लगता है आपको कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का आप चिंता करें? और आप कोर्ट में गए तो कोर्ट पाँच साल तो उमर खलीद, वो फिर वो फा, फातिमा कौन, वो वो भी सारे पीएचडी स्टूडेंट्स हैं, कितने सारे स्टूडेंट्स हैं।
हम्म। हम्म।
अब पुरकायस्था तो मैंने एक उनके साथी है उनको पूछा क्या लगता है आपको क्या होगा, वो बोले 2026 में लगता है यही गवर्नमेंट आएगी तो वो शायद ज़िंदगी में जेल से बाहर नहीं आएंगे।
हम्म।
वो व्यक्ति जो इमरजेंसी में आरएसएस वालों के साथ जेल में थे, उसी व्यक्ति को इन्होंने जेल में डाला है और ऐसे ही रखा है।
जेल में था। हम्म। हम्म।
किस बात पे? कोई बात नहीं है।
हम्म। ये अर्नब गोस्वामी को दो दिन में दे देते हैं।
तो आपको आपको मैं मैं उन लोगों को यह कहना चाहता हूं कि Rahul Gandhi ने जो कहा था ना डरो मत, वो अलग तरीके से मैं कहना चाहता हूं।
हाँ।
इसलिए डरो मत कि आपका कोई गुनाह नहीं है तो भी आप अंदर जा सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि Stalin के राइट हैंड में हमेशा कहता हूं लवातिया बेरिया थे, उनको बाद में एग्जीक्यूट किया गया। इन लोगों की हालत वैसे ही होती है आखिर में, उनको एग्जीक्यूट किया गया। वो हमेशा कहते थे show me a man I will show you his crime.
हम्म।
तो मुझे आदमी दिखाओ बस, गुनाह मैं ढूंढ निकालूंगा।
चलिए, तो लेकिन फिर देखिए एक चीज़ जो हमें क्लैरिटी है कि अ, अगर मैं इस यूट्यूब चैनल को चला रहा हूँ या आप यहाँ पर बैठे हैं, हम यहाँ पर CONGRESS या विपक्ष को जिताने के लिए नहीं बैठे हैं। मैं और आप अपने अधिकारों को बनाए रखने के लिए इस देश में, इस देश को संविधान से चलाने के लिए बैठे हैं।
लेकिन फिर लोग करें क्या? आपने कहा कि लोग सत्ता के पक्ष में नहीं है या बीजेपी से बहुत लोग नाराज़ हैं, लेकिन दूसरी तरफ विपक्ष अगर सिर्फ ट्विटर पर रहेगा या फिर एक घंटे का आंदोलन होगा वो भी काली पट्टी बंद कर, तो ये सब के बीच में लोगों को क्या करना चाहिए? फिर चुनाव आयोग से भी आपको परेशानी है।
मुझे तो लगता है पहले तो राजघाट पे जाना इनको बंद कर देना चाहिए। वो गांधी जी का बार बार अपमान मुझसे देखा नहीं जाता, <laughs> क्योंकि गांधी जी चंपारण में खुद जाते थे, नौखाली में खुद चले गए थे।
हम्म।
ये लोग कुछ भी होता है तो जाके गांधी जी के वहां पर राजघाट पे खड़े रहते हैं। गांधी जी ने यह नहीं कहा था कुछ भी हो जाए तो राजघाट पे आके खड़े रहो। गांधी जी ने ये सीख, सीख दी है हमें कि जो जहां होता है वहां जाके, सी ए एन आर सी का आंदोलन हो रहा है वहां जाके खड़े रहो, जे एन यू में आंदोलन हो रहा है वहां जाके खड़े रहो, किसानों का आंदोलन हो रहा है वहां जाके खड़े रहो, नोटबंदी हो रही है और लोगों को तकलीफ हो रही है वहां आंदोलन शुरू करो।
सही बात है।
ये गांधी जी की सीख है।
हम्म।
ये लोग गांधी जी की सीख अच्छी थी ये दिखाने के लिए काली फीत लगाकर वहाँ, वहाँ आसान है, कोई सत्ता पक्ष यही चाहता है कि वो गांधी जी के वो राजघाट पे जाके खड़े रहे, आधा घंटा के बाद भूख लगेगी तो घर जाए।
हम्म। सही बात। हम्म। हम्म। <laughs> लेकिन सर विपक्ष की अगर बात करें तो INDIA नाम का गठबंधन बनाया, उससे कई सारी उम्मीदें थी, हमने उसके ऊपर एक पूरा वीडियो भी किया हुआ है, आ, लोगों ने देखा भी है उसे। आ, अब उनके भीतर ही कितने हमें चीज़ें नज़र आती हैं। एक तरफ नीतीश कुमार का नाम आता है कन्वेनर के लिए, उधर Mamata Banerjee आ, अपनी राजनीति खेलते हुए खड़गे को प्राइम मिनिस्टर के लिए नाम लाते हैं, तो ये आपस की लड़ाई इनकी खत्म होगी ही नहीं।
वो केजरीवाल ने भी लाया।
केजरीवाल तो ला ही रहे हैं।
केजरीवाल ये चाहता ही है कि इसमें CONGRES की तरफ से फूट पड़े, वो ठीक है, वो बात उनके अंदर की बात चल रही है।
हम्म। हम्म।
फिर ममता दीदी को ये भी है समस्या कि कम्युनिस्टों के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे।
हम्म।
ऐसी इतनी आ, कठिन स्थिति में आ, ममता दीदी को मैं अब ये पहुंचेगा प्रोग्राम या उनकी तरफ वो पर सुन पाएगी नहीं पाएगी मुझे मालूम नहीं, लेकिन अगर कोई चाहे तो उनको सुना दे कि रूजवेल्ट और चर्चिल ने भी Stalin से हाथ मिलाया था फैसिस्टों को हराने के लिए।
हम्म।
तो ममता जी को एक बार हाथ मिलाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अगर वाकई वो चाहती है फैसिज्म खत्म हो।
हम्म।
वरना मैं ये चाह मैं मानता हूं कि विपक्ष भी ये फैसिज्म की एक एक समस्या का समाधान नहीं, समस्या का हिस्सा है, ऐसा मानना पड़ेगा फिर।
हम्म। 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 अ, और इसी को अगर आगे बढ़ाएं हम तो दो, अभी आपने अदालत की भी बात की थी, सत्ता की भी बात की, तो दो अदालत के ऐसे नतीजे आए थे जिसका शायद 2024 पे भी परिणाम पड़े। एक तो था वो कश्मीर का मामला और दूसरा राम मंदिर का मामला। तो कश्मीर के मामले में तो हमने अभी 11 दिसंबर 2023 को भी देखा, कि चुनावों के नतीजों के बाद जब अदालत की ओर से फैसला लिया गया, उसमें भी कश्मीर को लेकर जितने सारे पिटीशन थे सब सत्ता के पक्ष में जो उन्होंने फैसला लिया उसको एक तरीके से सही ठहराया गया। अयोध्या की अगर बात करें तो नवंबर 2019 में अदालत की ओर से ये ज़रूर कहा गया कि बाबरी मस्जिद का जो डिस्ट्रक्शन है वो एक क्रिमिनल एक्ट है, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने वही जगह पर एक मंदिर बनाने के लिए भी फैसला दे दिया और उसका भी हम नतीजा देखेंगे कि जब चुनाव होगा तब ये कश्मीर का भी जिक्र करेंगे, ये राम मंदिर का भी जिक्र करेंगे, और विपक्ष तो यहाँ पर कंफ्यूज्ड है
और वो करा के, यानी वो उन्होंने कराया Supreme Court के माध्यम से।
Supreme Court का, लेकिन उसका श्रेय मोदी जी को जाएगा।
देखिए, और दूसरा बात है Supreme Court की बात पर एक तो एबॉर्गेशन 370 जो है उसके लंबे नतीजे और वो पॉलिटिकल नतीजे। Supreme Court कैसे बिहेव करते हैं कि जहां आपको कोई मैटर ऑफ इंटरप्रिटेशन या एप्लीकेशन ऑफ माइंड के लिए जगह नहीं है, यानी ये सूरज और ये जयंद्रथ, ऐसी बात है ना, तब Supreme Court कहती है कि ये हमारी कैपेसिटी में नहीं आता, छोड़ देते हैं।
हम्म। हम्म।
और जो राम का जन्म कहाँ हुआ ये कैपेसिटी में आता है उनके, हाँ, और ये जमीनी चीजें जो लोगों पे अन्याय हो रहा है वो कैपेसिटी में नहीं आता। यानी ये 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 कमाल की बात है, यानी Supreme Court के इतिहास में ये एक चैप्टर लिखा जाएगा।
हम्म।
मस्जिद गिरती है तो गिराने वाले जो है वो कोई कन्विक्ट ही नहीं है, तो मस्जिद ने खुदकुशी की है माने। और सबसे बड़ी बात है कि राम मंदिर बनाने का जो फैसला है उसके नीचे किसी का नाम नहीं रखा है इन्होंने, यह ऐतिहासिक है, ताकि कल इतिहास में ये एक ऐसी चीज हमने की है जिस पे हमारा नाम नहीं चाहिए, ऐसा सबने सोचा होगा।
हम्म। तो वो जज किसी का भी नाम नहीं है उसमें।
नहीं है।
हम्म।
न्यायालय का निर्णय ऐसा करके उन्होंने छोड़ दिया, जबकि नाम लिखते हैं, जो पीठ है उनके सारे नाम आते हैं, वो नाम नहीं है उसके ऊपर।
हम्म।
इसी से ही उनका गिल्ट पता चल जाता है। एक बात। दूसरी बात जो है कि एबॉर्गेशन 370 के बाद ना ही देखिए हम हमें हम लद्दाख के लिए बहुत प्रॉब्लम में आ गए हैं चाइना से, उसके परिणाम बहुत बुरे हो रहे हैं। और आपको क्या लगता है कश्मीर में आज भी सेना के लोग मारे जा रहे हैं?
सही बात है।
ना नोटबंदी से आतंकवाद खत्म हुआ, ना एबॉर्गेशन 370 से हुआ। और एबॉर्गेशन 370 से ऐसी कौन सी चीज मिली जो आप अब उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री, जो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री है वो बोल रहे हैं कि बाहर के आदमी को उत्तराखंड में जमीन खरीदने नहीं देते देंगे, तो कश्मीर में अलग क्या था?
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर कश्मीर में क्यों आप खरीदने के लिए सब दौड़ पड़े थे? तो बात यह है कि ये बात है, फिर मणिपुर की बात है, फिर 19 लाख इलेक्शन के जो डिब्बे हैं, यानी वो जो ईवीएम के डिब्बे हैं जिसके माध्यम से कई लोग सत्ता में आ रहे हैं, तो वो डिब्बे गायब हो गए, उसके ऊपर Supreme Court का कोई वो नहीं है।
हम्म।
वीवीपैट को गिनना चाहिए या नहीं गिनना चाहिए उसके ऊपर Supreme Court हमारे कक्षा में नहीं आता।
हम्म।
और जब विपक्ष गया था कोर्ट में कि एनफोर्समेंट एजेंसीज है उसका दुरुपयोग हो रहा है और वो सिर्फ अपोजिशन अपोजिशन पे ही इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तो कोर्ट ने कहा ये हमारे ज्यूरिडिक्शन में नहीं आता, ये पॉलिटिकली आप सॉल्व करो।
हम्म।
तो राम कहाँ से आपकी ज्यूरिडिक्शन में आता है? वो अध्यात्म के, वो शंकराचार्य करेंगे फैसला।
हम्म।
और शंकराचार्य वाकई कह रहे हैं कि ये कोर्ट का कैसा फैसला है, हमें सिर्फ एक आदमी के साथ बुलाया है, ये कैसा फैसला है, हम सिर्फ ताली बजाने के लिए कि ये धर्मगुरु बोल रहे हैं और उसमें पैसे खाए हैं वो अलग सी बात है, उस पर ऊपर और भी चंपत राय के अलग सी एक वो है बयान है।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी जो चीज़ें है कोर्ट को जिसमें एक्चुअली ज्यूरिडिक्शन नहीं है, आप कोई पुराण धर्मशास्त्र के अंदर जाकर, और राम एक एक चरित्र है जो वाल्मीकि जी ने लिखा है, तो उन उस राम की जन्म, आदि अंत, ये सारी चीजें जो है वो एक ऐसी आध्यात्मिक कल्पना है, इट्स स्पिरिचुअलिज्म। तो वो, वो गोगोई जी के अंदर नीचे साथ में जो पीठ बैठा था उसको बराबर पता चला कि यहाँ मंदिर होना चाहिए, वो उनके ज्यूरिडिक्शन में आता है और एनफोर्समेंट एजेंसीज उनकी ज्यूरिडिक्शन में नहीं आती।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये कितना बड़ा व्यंग है, काहे का कंटेम्प्ट करेंगे?
हम्म।
ये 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 अपने आप को शर्म से शर्मसार होने वाली चीज है। मैं अगर आ, ये जुडिशियरी या इस फ्रेटर्निटी का हिस्सा होता तो मैं छोड़ देता, मैं छोड़ देता, मैं दूसरा कुछ भी करता, पकोड़े बेचता।
हम्म।
प्रधानमंत्री जी ने एक अच्छी दिशा दिखाई है, पकोड़े बेचता, लेकिन ये नहीं करता।
हम्म। हम्म।
जबकि हम हम लोग जिस फ्रेटर्निटी से हैं तो हमें गोदी मीडिया पे शर्म आ रहा है ना।
सही बात है, छोड़ ही दिया, छोड़कर ही बैठे हैं। हाँ। <laughs> तो सर देखिए, ऐसा तो मैं नहीं मानता कि मुद्दे नहीं हैं, मुद्दे तो कई हैं। रेस्टलेस प्रोटेस्ट का मुद्दा है, आ, फिर महंगाई का मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा है। तो विपक्ष क्यों असफल होता है, इसे परकोलेट क्यों नहीं कर पाते हैं? ठीक है, आप मीडिया के जरिए नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन आप कुछ अपने लेवल पर भी नहीं कर पा रहे हैं, या ये आपस के ही सेल्फिशनेस में अटके हुए हैं और इनको बड़ा पिक्चर नहीं दिख पा रहा है जिसकी जिक्र आप कर रहे हैं कि देश पर इसका असर है, या इनको हर किसी को लगता है कि अभी मेरे पास समय है, अभी नहीं आएंगे तो पाँच साल बाद आएंगे, लेकिन हर कोई अपने आप को ही प्रधानमंत्री बनते हुए देखना चाहते हैं।
पाँच साल बाद कुछ नहीं होगा। अब अब ये इलेक्शन हुए तो आखिरी। और दूसरी बात यह है कि ईवीएम से अगर ये इलेक्शन होते हैं तो बीजेपी को 400 से ज़्यादा सीट मिलती है।
हम्म, लेकिन ईवीएम को लेकर भी इनका कोई एक स्टैंड नहीं है। तो इनके स्टैंडिंग की तो इशू है कि ये विपक्ष चाहता क्या है, लोग इसी में कंफ्यूज हैं कि क्या करें, क्योंकि इनका कोई स्टैंड ही नहीं है, किसी भी चीज़ को लेकर एक स्टैंड नहीं है।
नहीं, ये ये एक है क्या, एक स्टैंड विपक्ष नाम की कोई एंटिटी है?
हम्म।
हम CONGRESS कह सकते हैं, टीएमसी कह सकते हैं, आरजेडी कह सकते हैं, डीएमके कह सकते हैं, लेकिन विपक्ष नाम की ऐसी पूरी चीज़, महुआ मोइत्रा को जब निकाला गया और जिस तरीके से निकाला गया और जिस आधारहीन तथ्यों पे निकाला गया, या फिर Rahul Gandhi जी को भी ऐसा ही किया गया, या फिर संजय सिंह को जिस तरह से अंदर डाला गया, वो सारे Adani के खिलाफ बोलने वाले लोग थे।
सही बात है।
तो Adani का राज है, ये तो स्वाभाविक है। मैं ये तो कहता हूँ कि his highness Lord Adani ji, तो उनकी, उनके कहने पे जंगल भी उनको दिया जाता है, जल भी दिया जाता है, ज़मीन भी दी जाती है, पोर्ट भी दिए जाते हैं, एयरपोर्ट भी दिए जाते हैं। इजराइल ने तो उनको पूरी तरह से अपना अच्छा वाला बेटा बना दिया है और उस माध्यम से हमारे यहाँ हमारे फ़ोन पे पेगासस बैठते हैं और बाकी भी चीज़ें हो रही है। तो बात यह है, मैं, मैं ये जानना चाहता हूँ कि इस सारी घटनाओं के सामने विपक्ष को रास्ते पे लोगों का आंदोलन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए?
हम्म।
इसका एकमात्र हल है, जो रास्ते पे उतरते हैं वही जीतते हैं।
हम्म।
ड्राइवर्स रास्ते पर उतरे, किसान रास्ते पर उतरे, सीएनआरसी के लिए भले वो बाद में कोविड की वजह से बेचारे की बहुत वो थी, लेकिन वो रास्ते पर उतरे। जेएनयू में उन्होंने खून अपना बहाया। विपक्ष के कोई ये आर्म चेयर पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, वो ज़माना चला गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये आर्म चेयर पॉलिटिक्स में ये समस्या का समाधान नहीं, समस्या का हिस्सा बन रहे हैं। हमारा विपक्ष पे विश्वास नहीं है। मेरा अगर आप पूछिए कि क्या है, आपको, आपको किस पे विश्वास है, मैं बताता हूँ, मैं मेरा किस पे विश्वास है। मेरा इलेक्शन कमीशन पे पूरा विश्वास नहीं है और मैं किसी भी दावे को आ, सबूत बिना बिना सबूत के नहीं बोलूँगा। मैं सब सबूत दे सकता हूँ।
हम्म।
मेरा जुडिशरी पे विश्वास नहीं है, मेरा प्रशासन पे विश्वास नहीं है, मेरा विपक्ष पे बिल्कुल विश्वास नहीं है। मेरा सिर्फ मोदी जी और उनकी पार्टी पे विश्वास है कि वो चुन के फिर वापस आएंगे, और मेरा ईवीएम पे विश्वास है कि उसमें उनको वो साथ देंगे।
हम्म। तो फिर ये वीडियो कब तक हम कर पाएंगे कि वो भी अभी उस पर भी विश्वास नहीं है कि वीडियो आगे नहीं कर पाए।
नहीं, वो तो लॉ आ गया है, अब कभी भी टेटवा दबा सकते हैं आपका।
<laughs> चलिए अब आगे बढ़ते हैं। एक जो गोदी मीडिया की ओर से एक सवाल उठाया जाता है वो ये है मोदी वर्सेस हु। शायद इसलिए विपक्ष एक चेहरा ढूंढ रहा हो कि ये प्राइम मिनिस्ट्रियल फेस होगा, ये ये होगा, क्योंकि आप देखिए ना, मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री बदल दिए गए, राजस्थान में बदल दिया गया, जो मुख्य चेहरा थे छत्तीसगढ़ में, जहां पर भी मुख्य चेहरे थे उन सबको बदल दिया, यानी मोदी जी के नाम पर ही तो लोग वोट दे रहे हैं। तो इसलिए विपक्ष भी चाहता होगा कि एक चेहरा हो, तो वो चेहरा तो ये ला नहीं पा रहे हैं और आपस में भी लड़ रहे हैं, या हर किसी को प्रधानमंत्री बनना है। लेकिन आपको लगता है एक चेहरे की जरूरत है विपक्ष को भी?
बिल्कुल नहीं, क्योंकि हमारी पार्लियामेंट्री Democracy है, हमारी अध्यक्षीय लोक, लोकतंत्र नहीं है, प्रेसिडेंशियल Democracy नहीं है हम लोग।
हम्म।
तो मोदी जी के सामने मोदी जी पहले से चेहरा नहीं थे, पहले से चेहरा आडवाणी थे।
हम्म। सही बात।
और कई प्रधानमंत्री, अब लाल बहादुर शास्त्री जब प्रधानमंत्री बने तो इंदिरा जी प्रधानमंत्री बने कि किसी को मालूम ही नहीं था।
हम्म।
तो चेहरे की ज़रूरत नहीं है और मोदी जी भी कोई चेहरा नहीं है। देखिए, मोदी जी देश चला रहे अकेले, मोदी जी, शाह जी और Adani जी और डोभाल साहब, ये देश चला रहे हैं बेसिकली।
हम्म।
अब बात यह है कि उनसे अच्छा कोई देश चला सकता है, यानी लोकतांत्रिक रूप से चला सकता है, उनकी पार्टी में लोग हैं।
हम्म।
मैं बताता हूँ, शिवराज सिंह चौहान अठारह साल अठारह साल तक मुख्यमंत्री रहे, उनको प्रशासनिक अनुभव है, वो खुद मुख्य अच्छे प्रधानमंत्री बन सकते हैं।
हम्म।
नितिन गडकरी मंत्री रहे हैं, पार्टी के अध्यक्ष रहे हैं, अनुभवी रहे हैं, वो प्रधानमंत्री बन सकते हैं।
हम्म।
राजनाथ सिंह एक अच्छे प्रधानमंत्री बन सकते हैं। वसुंधरा राजे सिंधिया एक अच्छी प्रधानमंत्री बन सकती है।
हम्म।
बीजेपी में खुद दस है जो प्रधानमंत्री बन सकते हैं। और मैं आपको ये भी बात बताता हूं, खुद बीजेपी अब चार लोगों के शासन की एक सत्ता नहीं चाहती।
हम्म।
बीजेपी चाहती कि बीजेपी की सत्ता आ जाए, लेकिन उनके अंदर की जो बगावत है वो दिख नहीं रहे, सामने विपक्ष ही बुझा हुआ है, मुरझाया हुआ है, तो ये अपनी बगावत कहां से निकालेंगे?
हम्म।
जब इंदिरा जी के खिलाफ बगावत जगजीवन राम और बाकी लोगों ने की थी तो विपक्ष बलवान था, सामर्थ्यशाली था, उनमें जुनून था, तब ये बगावत कर सके ना। तो ये लोगों को बगावत करने के लिए यहाँ पर कोई पृष्ठभूमि तैयार होनी चाहिए, वो तो नहीं है।
हम्म।
तो मोदी जी के सामने मैं कौन, ऐसा मैं मैं बोलूँ शिवराज सिंह चौहान है, मैं बोलता हूँ, नितिन गडकरी है, राजनाथ सिंह है, उनकी पार्टी के बोल रहा हूं मैं, वसुंधरा।
हम्म। लेकिन लेकिन
और ये ये साइड में ये साइड में बताता हूं कि विपक्ष में ममता दीदी है, खड़गे जी है, Rahul Gandhi जी, अगर उनकी पार्टी के प्रेसिडेंट ने उनको चुना तो, फिर नीतीश कुमार जी है, लालू जी है, ये सारे एडमिनिस्ट्रेटिव और प्रशासनिक अनुभव और लोकतंत्र के लोकतंत्र को मानने वाले नेता हैं।
हाँ। हम्म।
तो ये साइड में भी इतने चेहरे हैं। अब चेहरों के लिए, यानी एक चेहरे के पीछे दस चेहरे हैं।
हम्म।
मोदी जी का इवेंट मैनेजमेंट पक्का है, उनका नाम आपको सेल्फी पॉइंट ही लगा दिया है।
छह लाख रुपए के एक सेल्फी पॉइंट।
हाँ, तो बाजू में अगर ये सारे नेताओं के सेल्फी पॉइंट लगा दिए जाए तो आप देखिए कौन लोग किसके साथ फोटो निकालते हैं, कितने लोग मोदी जी मोदी जी के सब्सक्राइबर जितने हैं यूट्यूब पे और व्यूअर, उनका फर्क देखिए, और राहुल जी के सब्सक्राइबर देखिए और उनके व्यूअर देखिए, इससे पता चलता है पॉपुलैरिटी एक्चुअल क्या है और परसेप्शन क्या क्रिएट किया जा रहा है।
हम्म। सही बात। सही बात है। हम्म। लेकिन सर अभी आपने कई चीज़ों का जिक्र किया, लेकिन उसके साथ में एक चीज़ आ जाती है, वो है आइडियोलॉजी। अब शिवराज सिंह चौहान को आप 18 साल मुख्यमंत्री बनाने के बाद भी हटा देते हैं तो वो चुप रहते हैं, वसुंधरा राजे चुप रहती हैं, सबको पता है कि नितिन गडकरी और NarendraModi के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है, वो चुप रहते हैं, राजनाथ सिंह पार्टी के अध्यक्ष थे, वो चुप रह जाते हैं, तो यहाँ पर कोई बोलता नहीं है। विपक्ष में दिक्कत यह है, शिवसेना के भीतर भारतीय जनता पार्टी को बहुत आसान था दो शिवसेना बनाना, एक शिवसेना अब उनके साथ में है। एनसीपी को तोड़कर दो बनाना बहुत आसान था। हमने बड़े-बड़े नेताओं को देखा है जो पलट गए हैं, चाहे आप मध्य प्रदेश के ज्योतिरादित्य सिंधिया को देख लें या फिर जम्मू कश्मीर में आप गुलाम नबी आज़ाद तक चले जाएं। तो आइडियोलॉजिकली तो आप ये मान लें कि एक तरफ के लोग पूरे पक्के हैं और ये सिर्फ सत्ता के साथ में जाने को तैयार है। ढाई साल सत्ता यहाँ पर महाराष्ट्र में हमने देखा है क्या हालात हो गया है। तो इसलिए भी तो लोगों का भरोसा नहीं है कि मैं वोट दूं या ना दूं, क्योंकि कल जाकर ये उसके पास ना चला जाए।
बीजेपी की कोई आइडियोलॉजी नहीं है।
हम्म।
बीजेपी की आइडियोलॉजी सिर्फ अपॉर्चुनिज्म है और ये वक्त मध्य युग में या अंधा युग में ले जाने वाली आइडियोलॉजी है।
हम्म।
एंटी साइंस, कुछ भी आयुष, ये सब सब आइडियोलॉजी आइडियोलॉजी नहीं कह सकते इसको।
हम्म।
अब चुप रहने की बात मैं बताता हूँ।
हम्म।
देखिए, इंदिरा जी जब पावरफुल थी ना, तो गुलाम नबी आज़ाद की हिम्मत नहीं थी छोड़ के जाने की।
सही बात।
या ये जो बात कर रहे हैं सिंधिया विंधिया, वो इंदिरा जी जब पावरफुल थी, सत्ता में थी, राज्यों में और केंद्र में सत्ता थी, तो ये लोग उफ तक नहीं करते थे।
हम्म।
इंदिरा जी का छोड़िए, दस साल CONGRESS सत्ता में थी, यूपीए, तब ये ज्योतिरादित्य सिंधिया वगैरह जो आज बोल रहे हैं वो क्यों नहीं बोले, हेमंत बिस्वा शर्मा।
हम्म।
देखिए, मोदी जी के पास आज सत्ता है इसलिए ये लोग चुप है। आइडियोलॉजी से कोई लेना देना नहीं है और मोदी जी की कोई आइडियोलॉजी नहीं है। आप एक दिन सत्तर हजार करोड़ के भ्रष्टाचार की बात करते हो और दूसरे दिन वही अजीत दादा पवार आपकी पार्टी में आते आते हैं, वो कौन सी आइडियोलॉजी है?
हम्म। हम्म।
कौन सी आइडियोलॉजी आप बताइए मुझे।
लेकिन टूटते तो हैं।
आप एकनाथ शिंदे जी को एक तरफ उनके साथी कोई है, उनको एजेंसीज का डर दिखाते हो, बाद में वो आपकी पार्टी में आ जाते हैं और मुख्यमंत्री बन जाते हैं।
हम्म।
आप हेमंत बिस्वा शर्मा की भ्रष्टाचार के इतने सारे मामले निकालते हो और आपको लगता है करीब करीब हेमंत बिस्वा शर्मा अंदर जा चुके हैं, दूसरे दिन हेमंत बिस्वा शर्मा मुख्यमंत्री बनते हैं और उस पर आप अमित शाह जी को सवाल पूछते हैं तो वो कहते हैं अरे ऐसे सवाल नहीं पूछते भाई, चुप रहो, चुप रहो, बैठो, आंख दिखाते हैं पत्रकार को।
हम्म। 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 जी।
तो कुल मिलाकर ये आइडियोलॉजी को आइडियोलॉजी कहते हैं। नहीं, ये आइडियोलॉजी नहीं, ये सूजन है।
हम्म।
हर बार जब सत्ता आती है आपके पास, power corrupts absolute, power corrupts absolutely, वैसे ही हालात अभी है। अभी मोदी जी है, शाह जी है, उनके his highness Lord Adani ji है, डोभाल साहब है, इनके पास सत्ता है तो उनके पूरी पार्टी में घमासान चल रहा है, अंदर मन में ज्वालामुखी है, तो भी कोई बोलेगा नहीं क्योंकि सत्ता है, कुछ भी हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वही लोया मॉडल या गोगोई मॉडल।
हम्म।
तो विपक्ष में क्या है कि सत्ता नहीं है, तो CONGRESS के पास कोई सत्ता बड़ी नहीं, केंद्र में सत्ता नहीं है, तो कोई भी आग दिखा कर जा सकता है।
हम्म।
और आपको आश्चर्य होगा अगर हाइपोथेटिकली, ये वास्तव नहीं है, मैं यूटोपिया बोल रहा हूँ, CONGRESS के पास सत्ता आ जाती है तो यही लोग आपको पता चलेगा कि एकदम आइडियोलॉजिकल हो गए हैं, गांधीवादी हो गए हैं, नेहरू अयन हो गए हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये खेल जो है ना, ये अपॉर्चुनिज्म का खेल है बीजेपी का।
हम्म। हम्म।
और मुझे अपॉर्चुनिज्म से कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे Adani जी से भी कोई प्रॉब्लम नहीं, मुझे मोदी जी से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन देश को आप आगे ले जाइए ना, आप पीछे क्यों ले जा रहे हो, ये मुझे प्रॉब्लम है।
हम्म।
और बीजेपी में भी जो बगावती लोग हैं उनको भी यही प्रॉब्लम है।
हम्म।
आप यार पार्टी एक लोकतांत्रिक पार्टी थी बीजेपी, बीजेपी और कम्युनिस्ट पार्टी दो ही पार्टी थी जो पूरी तरह से लोकतांत्रिक थी, उसको ये क्या बना दिया?
हम्म।
इसका मतलब ये है साफ साफ, कोई अमर नहीं है ना, मोदी जी भी नहीं है और ये सत्ता भी अमर नहीं है।
हम्म।
इसके बाद बीजेपी और आरएसएस दोनों कोलैप्स हो जाएंगे, क्योंकि अंदर का तंत्र था वो खत्म हो गया है।
हम्म। हम्म। खत्म हो गया। जो CONGRESS का शायद कुछ सालों पहले यही हालत थी। अब, अब मैं, मुझे पक्का पता है कि लोगों के भी दिमाग में ये सवाल है कि कुछ ही महीने बचे हैं चुनाव के लिए, क्या आपको बिल्कुल उम्मीद नहीं है विपक्ष से कि अभी जब मैं आंकड़ों की बात करूं, अ, तो फिर क-, महाराष्ट्र, कर्नाटक, बिहार, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा, ये ऐसे जगह है जहाँ पर शायद विपक्ष अब भी थोड़ी मजबूत हो, और यहीं पर मिलाकर कुल 179 लोकसभा सीट्स मौजूद हैं। तो अगर विपक्ष फोकस करे तो ऑन पेपर तो मजबूत कई जगहों पर वो हो सकता है अगर वो एक साथ आकर कोशिश करे, लेकिन अभी आपको लगता है कि समय कम है या इनके अंदर, अ, वो पोटेंशियल नहीं है, या आपकी क्या उम्मीदें हैं आने वाले 4-5 महीनों में इस विपक्ष से?
सर, जब तक ईवीएम है और वीवीपैट को गिना नहीं जाता, वीवीपैट को गिना भी जाता है तो भी उसमें गड़बड़ है, बैलेट बॉक्स में वोटिंग नहीं होती, तब तक विपक्ष को कोई उम्मीद नहीं है।
हम्म। हम्म।
और ये स्टैंड लेना उनको ज़रूरी है। ईवीएम को मैनिपुलेट करना इतना आसान है अब, क्योंकि जब ईवीएम आया था तब हो सकता है थोड़ा मुश्किल हो, अब एआई आ गया है।
हम्म। हम्म।
आपकी जगह मैं Sohit Mishra को बिठाकर दूसरा इंटरव्यू कर सकता हूं, एकदम इसके विपरीत, समझ गए?
हम्म।
डीप फेक कुछ भी कर सकता हूं, जो जो हम बोले नहीं है वो बोले बोला जा सकता है इसमें।
हम्म।
ईवीएम एक लोकतंत्र का दुश्मन है और उसका अच्छी तरह से इस्तेमाल करना कुछ देश जानते हैं जो हमारे मित्र देश है, हमारे सत्ता पक्ष के मित्र देश है, देश भी नहीं है, सत्ता पक्ष और उनका सत्ता पक्ष मित्र है, तो वहां से मशीन्स आती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और, और देखिए ना, अभी मध्य प्रदेश और इसके इलेक्शन में प्रिसाइजली आ, मायावती और अन्य के वोट ट्रांसफ़र हुए, CONGRESS के वोट कम नहीं हुए, बस वो वोट बीजेपी में ट्रांसफ़र हुए, सीट्स में बदलाव आ गया।
हम्म।
तो प्रिसीजन जो है ना वो मैकेनिकल है, वो ह्यूमन नहीं है।
हम्म।
वो बैलेट बॉक्स में पॉसिबल नहीं है। आप बैलेट बॉक्स भगा के लेके जाओ, कुछ भी करो तो भी पॉसिबल नहीं है।
लेकिन फिर इसमें सवाल तो ये भी उठता है ना, फिर तेलंगाना में क्यों जीत गई CONGRESS? और यही सवाल लोग बार-बार पूछेंगे।
हाँ, तो मैं, मैं इस सवाल का कई बार जवाब दे चुका हूँ कि अगर आप चाहे तो ईवीएम से पाँच सौ तिरालीस सीटें जीत सकते हो, लेकिन फिर पता चलता है कि आपने ईवीएम से जीते हैं।
हाँ।
<laughs> कुछ चीज़ें, कुछ राज्य हारना भी ज़रूरी है। अब देखिए मैं बताता हूँ इम्पोर्टेंट क्या था।
हम्म।
छत्तीसगढ़ इम्पोर्टेंट था क्योंकि हसदेव का जंगल Adani को देना था। अभी फिलहाल केसीआर की सत्ता जा रही थी इसलिए छोड़ दी। पंजाब में CONGRESS की सत्ता जा रही थी इसलिए आपको मिल गया। तो ये जो स्टोरी था, इमीडिएट इफेक्ट से कुछ काम करना है, जैसे कि महाराष्ट्र में धारावी का बड़ा प्रोजेक्ट था, Adani को देना था, तो चुनाव ना होने के बावजूद भी कुछ भी करके जोड़ तोड़ करके सत्ता लाई गई। तो बात को समझिए कि आपको अगर बहुत इंटेलिजेंटली ईवीएम को मैनिपुलेट करना है तो सामने वाले को थोड़ा थोड़ी जीत देना जरूरी है, क्योंकि बाद में वो बोल नहीं पाएगा।
हम्म।
और विपक्ष इसमें फंस चुका है। मैं बताता हूँ विपक्ष क्या करता है, जैसे कि कमलनाथ हो या फिर दिग्विजय सिंह, ये सब हारने के बाद बोलने लगे।
हम्म।
उसकी कोई नैतिक नैतिक प्रतिष्ठा नहीं और इसका कोई स्थान नहीं मेरे मन में, मैं इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकता। गेम खेलने से पहले आप रूल तय कर लो, आप गेम खेलने के बाद रूल गलत थे या इन्होंने चीट किया ये बोल नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
मुझे पूरा यकीन है कि ईवीएम का दुरुपयोग हो रहा है, लेकिन ये विपक्ष को पहले बोलना चाहिए।
हम्म।
अभी तो उनको मालूम ही नहीं है कि उनका स्टैंड क्या है, उनकी आइडियोलॉजी क्या है, कहाँ से कहाँ जाएंगे, किसको कितनी, इतनी सारी बातें हैं।
हम्म।
उसमें राहुल जी की अभी पदयात्रा भी है। तो मुझे आप पूछिए तो ऐसा लगता है कि जो हिंदुस्तान हमने दस साल पहले तक देखा था, वो हिंदुस्तान हम जब तक इस पृथ्वी पे हैं तब तक फिर से नहीं दिखेगा, क्योंकि ये, ये सत्ता भी जाए तो भी प्रतिशोध का एक साइकिल चलता रहेगा।
हम्म। हम्म।
वो बात नहीं होगी कि आप मेरे विरोधक हो लेकिन दोस्त हो।
हम्म।
अब आप या तो दुश्मन हो या तो मेरे हो।
लेकिन फिर आप क्या चाहते हैं कि विपक्ष क्या करे? या तो ईवीएम पे चुनाव ही नहीं लड़े, बहिष्कार करे, या वो अब जब उनको चुनाव आयोग छह महीने तक अपॉइंटमेंट नहीं दे रहे हैं तो वो करें क्या?
सर वो विपक्ष है, चुनाव आयोग अपॉइंटमेंट नहीं कैसे दे दें।
हाँ। हम्म।
यानी मैंने अपनी आंखों से देखा है आंदोलन करने वाले, जॉर्ज साहब तो बाद में, लेकिन बाल ठाकरे थे यहाँ पर, लालू जी थे, अपॉइंटमेंट क्या, किसी भी अधिकारी के केबिन तक पहुंच गए थे वो और वो बाहर आके पैर पड़े थे।
हम्म।
ऐसी ऐसी चीज़ें देखी है हमने लोगों के बल पे। लोगों में बहुत ताकत है, लेकिन लोगों की ताकत चैनलाइज करने वाले नेता नहीं है।
हम्म।
या तो वो एक तो मैले हो चुके हैं, करप्ट हैं। अब Adani का विरोध, हसदेव में इतना बड़ा जंगल तोड़ा जा रहा है, उसके ऊपर ग्रीन पीस की आत्मा टूट रही है, तो उसके खिलाफ पवार साहब क्या बोलेंगे?
हम्म।
क्योंकि वो थैंक यू कह रहे हैं, एआई में मुझे 25 करोड़ रुपए दिया आपने। अरे 25 करोड़, मैं इस बात से हैरान हूँ।
हम्म।
आप पवार साहब बोलते तो मैं खुद एआई के लिए, पवार फंड के लिए मांग करता और एक एक रुपया भारत महाराष्ट्र की जनता से इकट्ठा करके 25 करोड़ दे देता।
हम्म।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इनकी मलिनता इतनी बड़ी है कि उसके आगे लोकतंत्र की शालीनता इन्हें रास नहीं आ रही है।
हम्म। हम्म।
इसलिए हम लोकतंत्र गंवा रहे हैं, विपक्ष हार रहा है और गुलाम हम हो रहे हैं।
हम्म।
क्योंकि विपक्ष को चॉइस है कि कल वो 90% विपक्ष ज्वाइन हो सकता है मोदी जी के साथ, 10% जो ब-, बचेंगे वो मोदी जी और, अ, बीजेपी को चाहिए, क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने भारत में लोकतंत्र है दिखाने के लिए 10% तो चाहिए।
हम्म। हम्म।
हमारे लिए क्या विकल्प है?
हम्म।
हम गुलाम हो जाएंगे। हमें हिजाब, बिंदी, मांसाहार, शाकाहार, आयुर्वेद, एलोपैथी, अ, किसके पैर पड़ना है, किसके पैर नहीं पड़ना है, कौन भगवान मानना है, कौन भगवान नहीं मानना है, किसकी लिंचिंग करनी है, किसकी नहीं करनी है, इसी में उलझे रहना है।
हम्म।
और महंगाई और बेरोजगारी भी हाथ से बाहर निकल जाएगी।
हम्म।
आज अपनी जीडीपी जितनी है उतना कर्जा है, ये आईएमएफ ने हमें इशारा दे चुके हैं।
हम्म। हम्म।
हम एक दिवालिया देश बन जाएंगे, जैसे नॉर्थ अफ्रीका या साउथ अमेरिका के कुछ देश हैं, और हम सोमालिया या उस टाइप के जो देश हैं उनसे भी बुरी हालत में हंगर इंडेक्स में और हैप्पीनेस इंडेक्स में।
आपने शुरुआत में हैप्पी न्यू ईयर करके कहा, लेकिन वीडियो ख़त्म करते करते आप वापस से दर्शकों को एक बार फिर से आ,
मैंने हैप्पी न्यू ईयर कहा, लेकिन हैप्पी न्यू ईयर 2024 नहीं कहा, ये बात आप समझिए।
<laughs> तो फिर ये मेरा आखिरी सवाल है और लोग भी ये पूछें तो फिर करें क्या, क्या कर सकते हैं लोग, क्या कर सकते हैं या समाधान क्या है इसका?
अगर आप बोल सकते हैं तो बोलिए, बोल नहीं सकते हैं तो आप हाथ से निशान निशानियां दिखा कर लड़िए।
आप चल सकते तो चलिए, दौड़ सकते तो दौड़िए, रेंगते तो रेंगिए, लेकिन आप लड़िए।
हम्म। हम्म।
यही कर सकते हैं। हर व्यक्ति को अपना विरोध जहां वो है, चाहे जेल में हो, जेल के बाहर हो, जेल, देखिए उमर खलीद अंदर है लेकिन हमें गिल्ट है, जिसको संवेदनशीलता है उन्हें गिल्ट है।
हम्म। सही बात है।
ये उमर खलीद की कामयाबी है।
हम्म।
ऐसी कामयाबी, उमर खलीद की कामयाबी से पवार साहब के लाखों पद और कामयाबी उनकी पार्टी की कुर्बान है।
हम्म।
मैं ये मानता हूं कि एक उमर खलीद हो, एक संजीव भट्ट हो, या आ, और भी लोग हैं जो अंदर है, अपना रमन सिंह हैं, ये लोग हैं, उनकी जेल के अंदर होने से, रुपेश सिंह, सॉरी रुपेश सिंह, रुपेश सिंह अंदर है, तो उनके अंदर होने की जो गिल्ट हमें है, ये जो जो सेंसिबल है उन, उनको, या स्टेन स्वामी को जो स्ट्रॉ नहीं मिली और पार्किंसन से उनकी डेथ हो गई और अपनी महान जुडिशरी ने कुछ भी नहीं किया उसमें, वो उनका, उनके कक, उनके उनके हाँ, उन, उनकी ज्यूरिसडिक्शन में स्ट्रॉ नहीं आ रहा था, उनके ज्यूरिसडिक्शन में राम आ रहा था लेकिन स्ट्रॉ नहीं आ रहा था, तो उनके ज्यूरिसडिक्शन में नहीं था, तो उनको आखिर तक स्ट्रॉ नहीं मिला और वो गुजर गए।
हम्म। रुपेश सिंह। हाँ, हाँ। हम्म। हम्म। जुरिस्डिक्शन में। हाँ। हम्म।
इस चीज़ की, इस चीज़ का जो गम है, इस चीज़ का जो जख्म है अपने अंदर, वो उनकी कामयाबी है। इतिहास उनको याद रखेगा।
हम्म।
और मैं आपने आखिरी सवाल में ये पूछा कि हमें क्या करना चाहिए, तो हमेशा इतिहास के सही पक्ष में हमें रहना चाहिए, चाहे हमें कितनी भी तकलीफ हो, चाहे हमें आ, ये होगा कि डराने की कोशिश की जाएगी, लालच देने की कोशिश की जाएगी, और ये भी हो सकता है कि आ, बहुत मुश्किलों का पहाड़ हम पर टूटे, हम आप कोई किसी पे भी, अपने दोस्त कोई भी, लेकिन हमें उसी पक्ष में होना चाहिए जो पक्ष सच और सही है।
हम्म। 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 हम्म।
पांडवों को वनवास हुआ तो जो पांडवों के साथ थे वो राइट साइड में, तो वो वही होना चाहिए।
Of the history. हम्म।
और आप अगर सत्ता है इसलिए दुर्योधन के साथ गए तो बाद में महाभारत जब लिखी जाएगी तो आपका नाम उसी तरह से लिखा जाएगा जिस तरह से दुर्योधन, दुशासन और उनके साथियों का लिखा गया।
हम्म। हम्म। चलिए, तो दर्शकों, अ, अगर उम्मीद है कि आपको उसका जवाब भी मिल गया कि बोलना ज़रूरी है और ये लड़ाई आपको अपने लिए लड़नी है। जैसे कि मैंने शुरुआत में कहा, ये सर जी।
हाँ, यहाँ पर एक बात सबसे इंपॉर्टेंट है, ये लड़ाई हम या आप विपक्ष के लिए नहीं लड़ रहे हैं, CONGRESS के लिए नहीं लड़ रहे हैं, ये भगत सिंह का वो मैंने बार बार आपको पिछली बार भी कहा था कि ज़िंदगी अपने दम पे जी जाती है, दूसरों के कंधों पे तो जनाजे निकलते हैं, ऐसा उन्होंने कहा था।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो अगर आप विपक्ष के भरोसे अगर जी रहे हैं तो बंद कर दीजिए जीना, आपको अपने दम पर ही जीना पड़ेगा।
हम्म। बिल्कुल, अपने दम पर जीना पड़ेगा, अपने खुद के लिए बोलना पड़ेगा। और साथ ही साथ हम उम्मीद करते हैं कि विपक्ष के नेता भी इस बात को सुने, समझें कि क्या कुछ हो रहा है, क्योंकि आप हर चीज़ के लिए दूसरों को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, लेकिन क्या विपक्ष वाकई कुछ कर रहा है, इसी पर आज ये पूरा चर्चा हमने किया है। हमारी कोशिश आपकी उम्मीद जो है उसे ख़त्म करने की नहीं थी, बल्कि सच्चाई से आपको वाकिफ़ कराने की थी। और हर बार की तरह सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जो बातें की, बहुत सारी बातें, चाहे वो चुनाव से जुड़े हों, चाहे वो अदालत से जुड़े हुए हों, विपक्ष से जुड़े हुए हों, या फिर जो नया नाम आपने दिया है his highness Lord Adani, ये सारी चीज़ें जो हैं हम उम्मीद करते हैं कि लोगों तक ये पहुँचे। देखिए, हम एक एक घंटे का वीडियो इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि आ, हमारे पास बहुत समय है। हम खुलकर बात करते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि कम से कम जो राइट साइड ऑफ हिस्ट्री की बात की गई, जब भी ये सारी बातें हो तब ये भी जिक्र हो कि कुछ लोग थे जो बोल रहे थे और हम बोल रहे हैं ताकि हम लड़ सकें और उस देश में जी सकें जिसके लिए आ, पहले लोगों ने आज़ादी के समय कुर्बानी दी। इसलिए ये सारी बातें बार-बार करते हैं। इसका आप पर कितना असर पड़ा है वो आप को ही पता है, बाकी लोगों को पता है, लेकिन इसके बावजूद आप बोल रहे हैं सर, मैं उम्मीद करता हूँ इससे लोग एक मिसाल लें और बोलना शुरू करें कम से कम, क्योंकि जब तक बोलते हैं तब तक Democracy रहती है, ऑटोक्रेसी में तो वो भी मुमकिन नहीं है। इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया। दर्शकों से भी पूछेंगे कि आपको अगर और कुछ सवाल हों तो आप ज़रूर पूछें। आपने कहा तो हमने सर को वापस लाया और उनसे बातचीत की। आप आगे और क्या कुछ सुनना चाहते हैं ये भी ज़रूर बताएं, और विपक्ष में बैठे हुए लोग इसे देखें, इसकी गंभीरता समझें और अपने स्वार्थ से आगे जाकर देश के लिए वो कुछ करें, यह हम उम्मीद करते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, इसे दूसरों के साथ साझा करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाएं। साथ ही साथ अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, क्योंकि हम इस तरह से विषयों को उठाते हैं जिस पर चर्चा की ज़रूरत है और अच्छे लोगों को लाते हैं ताकि आपको भी दो बातें अच्छे सुनने मिलें। फिलहाल इतना ही, बहुत शुक्रिया सर, नमस्कार।
धन्यवाद। सॉरी।